हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं butterscotch crunch और इसे आप किसी भी तरह की स्वीट डिश में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर 20 ग्राम काजू और 20 ग्राम बादाम लिए हैं। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद से ले सकते हैं और उन्हें इस तरह से हमने क्रश कर लिया। आप इन्हें बारीक चॉप भी कर सकते हैं। और अब हमने एक पैन ले लिया है और इसके अंदर आधा कप चीनी ले ली और बर्नर की आंच को हमने लो कर लिया है और इसे लो फ्लेम पर ही हम मेल्ट करेंगे। ध्यान रखें, आंच को हमें तेज़ नहीं करना है। आप देख पा रहे हैं धीरे धीरे चीनी मेल्ट हो रही है और आप इसे बिना ड्राई फ्रूट के ऐसे प्लेन भी बना सकते हैं और चाहें तो आप ड्राई फ्रूट्स की जगह पर मूंगफली भी ले सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। और इन butterscotch crunch को स्पेशली हम लोग आइसक्रीम में तो यूज़ करते ही हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसकी बर्फ़ी भी बनती है, यानी कि किसी भी तरह की बर्फ़ी में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही साथ इसे आप खीर में भी डालकर खीर को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना सकते हैं। हमने अपने चैनल पर butterscotch खीर की रेसिपी डाल रखी है, आप चाहें तो उसे ज़रूर चेक करें और उसे ट्राई करके देखें, आपको बेहद ज़्यादा पसंद आएगी। और यहाँ पर चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो चुकी है और हल्की सी कैरेमलाइज भी हो गई है। तो अब हमें ज़्यादा देर नहीं करनी है और फटाफट से इसके अंदर जो हमने ड्राई फ्रूट चॉप करके रखे थे वो इसमें डाल लेंगे और गैस को हम बंद कर लेंगे। और दूसरी तरफ हमने एक प्लेट को घी से ग्रीस करके रख लिया है, जिसके अंदर हम इस मिश्रण को फैलाएंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो सके। तो आप कोई भी प्लेट ले सकते हैं या फिर आप किसी भी बटर पेपर पर भी इसे स्प्रेड कर सकते हैं। तो इस तरह से जब हम इसे स्प्रेड करते हैं तो ये फटाफट से सेट हो जाती है और कुछ ही देर में यह बिल्कुल कड़क हो जाती है। तो जब ये पूरी तरह से ठंडी हो जाएगी तो अपने आप डीमोल्ड हो जाएगी। अब कुछ ही देर में यह मिक्सचर सेट हो गया है और इस तरह से चाकू की हेल्प से आसानी से यह बाहर निकल आता है, क्योंकि हमने इसे घी से ग्रीस करके रखा था। और अब हम इसे क्रश कर लेंगे। तो हमने एक जिपलॉक बैग ले लिया है, आप कोई भी पॉलीथीन ले सकते हैं, उसके अंदर इसे डाल लीजिए और बेलन की हेल्प से इसके टुकड़े टुकड़े कर लीजिए। जिस तरह के butterscotch crunch मार्केट में मिलते हैं ठीक उसी साइज़ के हमें इनके टुकड़े कर लेने हैं। तो लीजिए, Homemade butterscotch crunch या प्रलीन बनकर तैयार हो चुके हैं और इसे किसी भी स्वीट डिश में इस्तेमाल करके इसका एंजॉय उठा सकते हैं। और हमने अपने चैनल पर ऑलरेडी कई तरह की आइसक्रीम्स और मिठाइयों की रेसिपीज़ अपलोड कर रखी है और उनकी अलग-अलग प्लेलिस्ट भी तैयार कर रखी है, तो आप जाकर उन्हें चेक कर सकते हैं और घर पर उन चीज़ों को आराम से बना सकते हैं। और अब जाने से पहले वीडियो को ढेर सारा शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।